जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का gskipathshala में। दोस्तों ये वीडियो UPPSC RO_ARO या अन्य जो भी परीक्षाएं हैं, आगामी परीक्षाएं, सभी के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये जीएस का जो है ये वन लाइनर facts का ये वीडियो है, ठीक है, और जो बहुत ही कम समय में आपका एकदम फास्ट क्विक रिवीजन करवा देगा, ठीक है। तो ये इसका इक्कीसवां वीडियो है। अगर आपने इसके पहले बीस वीडियो नहीं देखे हैं, देख लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण टॉपिक्स के करवाए हुए हैं, ठीक है। बहुत बड़े बड़े वीडियोज़ नहीं हैं, दस मिनट, बारह मिनट, पंद्रह मिनट के वीडियोज़ हैं। अगर आप इनको वन पॉइंट फाइव के सीरीज़ में स्पीड में देख लेंगे तो आपका बहुत कम समय में रिवाइज़ हो जाएगा, ठीक है। रिवीजन अभी करना बहुत ज़रूरी है आप लोगों का। पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए, अभ्यास करते रहिए। मैंने बहुत सारी टेस्ट सीरीज़ अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर रखा है, ठीक है, वहाँ से आप डाउनलोड करके अभ्यास कर सकते हैं, ठीक है। करत करत अभ्यास से जड़मत होत सुजान। तो हमारा जो लक्ष्य है कि हमें ro_aro में जीएस में जो है पचासी नंबर प्लस और, अ, हिंदी में आपका जो जनरल हिंदी है उसमें आपका पचपन प्लस, ये जो टारगेट है ये कैसे ले आना है, तो ये इसी तरीके से आएगा भाई, ठीक है। रिवीजन कीजिए आप, जो आपने नोट्स बना रखे हैं, जो आपके प्रश्न गलत हो रहे हैं, सीरीज मॉक टेस्ट जो लगाया है उसमें जो गलत हो रहे हैं उसको रिवाइज़ कीजिए, बार बार रिवाइज़ कीजिए कि दोबारा वो चीज़ें गलत ना हो, ठीक है। करंट अफेयर्स वगैरह सब पढ़ते रहिए बाकायदे। करंट अफेयर्स बहुत सारी जो यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे और अच्छे कंटेंट दे रहे हैं जो लोग। घटनासार की आ गई है उसको आप ले सकते हैं, ठीक है। उसको आप हार्डली एक हफ्ते के अंदर ही वो पूरी बुक ख़त्म हो जाएगी। डेढ़ सौ पेज है, मुझे तो लगता है कि दो से तीन दिन ज़्यादा, मतलब दो से तीन दिन से समय अधिक नहीं लगना चाहिए उसको ख़त्म करने में, तो उसको ख़त्म कर दीजिए जल्दी से। चलिए बहुत हो गया, बहुत सारी चीज़ें बता दी, अब वीडियो शुरू करते हैं, ठीक है। इसको लाइक कीजिएगा यार, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों में, ठीक है। आप लोग इसको लाइक शेयर नहीं कर रहे हैं, अगर आप इस पर थोड़ा सा, अ, अपना उत्साह दिखाएंगे, इसको थोड़ा लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे तो मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा आपको विजयनगर साम्राज्य पर, ठीक है। विजयनगर साम्राज्य का हार्डली पंद्रह से बीस मिनट का वीडियो होगा और पूरा आपको पूरे facts आपको रिवाइज़ करवा दूंगा मैं, और ऐसे ऐसे facts बताऊंगा आपको जो शायद ही आपने सुने हों, ठीक है। और सुने भी होंगे तो आपका रिवीजन हो जाएगा। वहाँ से हंड्रेड टेन परसेंट एक आध दो प्रश्न बनते ही हैं, कोई सी भी परीक्षा हो, ठीक है। तो आप इसको, अगर आप इसको लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अच्छे से, तब इस पे जो व्यूज़ वगैरह अच्छा आएगा तो मैं उस पर एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। वो बाईसवां वीडियो होगा इसका, ठीक। चलिए तो शुरू करते हैं वीडियो को। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए ये संविधान के स्रोत, यानी कि जो भारतीय संविधान बना हुआ है, कहाँ कहाँ से क्या क्या विशेषताएं ली गई हैं, ठीक है। पूरे, अ, विश्व भर के बहुत सारे संविधान से, ठीक है, बहुत सारे संविधान से जो अच्छी विशेषताएं, जो गुड प्रैक्टिसेस थी जिनको कह सकते हैं आप, उनको लिया गया है यहाँ पे, ठीक है, भारतीय संविधान में। तो देखिए ब्रिटेन से क्या-क्या चीज़ ली गई है। ये बेसिकली, अ, मेरा नोट्स है, ठीक है, मेरी नोट्स की ये, अ, शॉर्ट नोट्स की ये कॉपी है, ठीक है। तो उसी का मैं आपको बता रहा हूँ। हंड्रेड टेन परसेंट यहाँ से आपको प्रश्न मिलेगा देखने को। देखिए संसदीय शासन प्रणाली, विधायिका के सदस्यों का विशेषाधिकार, ठीक है, लोकसभा के प्रति मं-, मंत्रिमंडल की जो सामूहिक जिम्मेदारी है, राष्ट्रपति की औपचारिक प्रधानता, वास्तविक शक्ति जो मंत्रिपरिषद के पास रहती है, ठीक है, एकल न्यायपालिका, एकल नागरिकता, विधि का शासन, संसद एवं विधानमंडल की जो प्रक्रियाएँ हैं वो, ये सब कहाँ से ली गई हैं? ब्रिटेन से। याद रखिएगा, मैचिंग में आता है ये। और UPPSC RO_ARO या और जो भी स्टेट की पीएससी जो भी एग्ज़ाम है ना, हर जगह ये प्रश्न मैचिंग में आता है, सूची वन को सूची दो से, या डायरेक्ट भी पूछ सकता है। आयरलैंड से क्या लिया गया है? तो भैया डीपीएसपी, जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं वो, और राज्यसभा के मनोनीत सदस्य, ठीक है, जो बारह करते हैं ना राष्ट्रपति, उनकी मनोनयन जो है उनका वो लिया गया है। और राष्ट्रपति का जो निर्वाचक मंडल बनता है, निर्वाचक मंडल कैसे बनता है तो वो भी याद रखिएगा, ठीक है, लोकसभा, राज्यसभा और जो विधान मंडल होते हैं, यानी कि विधानसभा कह सकते हो आप, विधानसभा, इनके जो है वो सब निर्वाचित इलेक्टेड मेंबर्स, याद रखिएगा, ठीक है। कौन? इलेक्टेड, स्पेशली मैं इलेक्टेड बोल रहा हूँ, याद रखिएगा, शब्दों के फेर में घुमा देता है, फंसा देता है, ठीक है, तो याद रखिएगा इलेक्टेड मेंबर्स। प्लस इसके अलावा जो दिल्ली और पुदुचेरी, दिल्ली प्लस पुदुचेरी के जो मेंबर्स हैं, इलेक्टेड मेंबर्स, ठीक है, ये यहाँ के जो विधानसभा है, तो ये लोग होते हैं निर्वाचक मंडल में, याद रखिएगा। ये कहाँ से लिया गया है? तो बेसिकली ये आयरलैंड से, ठीक। चलिए यूएसए से क्या क्या लिया गया है देखिए, मूल अधिकार उद्देशिका का विचार, राष्ट्रपति का महाभियोग, स्वतंत्र न्यायपालिका, न्यायिक पुनरावलोकन, उपराष्ट्रपति का पद, वित्तीय आपात, ठीक है, वित्तीय आपात याद रखिएगा, किसमें है वित्तीय आपात? 360 में है, ठीक है, याद रखिएगा आर्टिकल वित्तीय आपात। उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का पद से हटाया जाना, जिस तरीके से हटाया जाता है वो तरीका कहाँ से लिया गया है, जो प्रक्रिया है बेसिकली जो, वो कहाँ से ली गई है, तो वो अमेरिका से, ठीक, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया है देखिए, प्रस्तावना की भाषा, अभी मैंने मैंने बताया उद्देशिका का जो विचार है वो अमेरिका से है, लेकिन जो भाषा है उद्देशिका की वो कहाँ से है? ऑस्ट्रेलिया से। समवर्ती सूची, केंद्र राज्य संबंध, शक्तियों का विभाजन और संयुक्त बैठक, ठीक, ये सब कहाँ से हैं? तो ये सभी आपके ऑस्ट्रेलिया से। व्यापार वाणिज्य एवं समागम ये भी है ऑस्ट्रेलिया से, ध्यान रखिएगा, ठीक है। देखिए कनाडा से क्या लिया गया है, तो संघीय प्रणाली, राष्ट्रपति के राज्यपाल द्वारा विधेयकों का जो सुरक्षित रखना है, ठीक है, राज्यपाल की नियुक्ति, अवशिष्ट शक्तियाँ और न्यायपालिका, सुप्रीम कोर्ट की जो सलाहकारी शक्ति है, ठीक है, किसमें है वो? 143 में, आर्टिकल नंबर 143 याद रखना, ठीक है, उसमें ये सब, ये सारी विशेषताएं कहाँ से? कनाडा से ली गई हैं, ठीक। जापान में विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया ये लिया गया है। दक्षिण अफ्रीका, ये आपका जो दक्षिण अफ्रीका से क्या है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया ली गई है और राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन। देखिए राज्यसभा के जो मनोनीत सदस्य हैं, मनोनीत, ठीक है, उनका कहाँ से लिया गया है? ऊपर मैंने बताया, तो वो कहाँ से था? वो था आपका आयरलैंड से। लेकिन जो निर्वाचन होता है राज्यसभा के सदस्यों का, वो कहाँ से है? वो साउथ अफ्रीका से है। तो बहुत माइन्यूट अंतर है, उसको आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक है, पढ़िएगा। जब सेंटेंस में कभी पूछता है ये सब या मैचिंग में, तो आप उसको ध्यान से पढ़िए, नहीं तो गलत कर जाएंगे, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए, यूएसएसआर, तत्कालीन यूएसएसआर, अभी तो रूस है, ठीक है, तो ये उन्होंने वहाँ से क्या लिया गया था, तो ये मूल कर्तव्य ध्यान रखिएगा, ठीक है। और जो न्याय की बात करी गई है, सामाजिक आर्थिक न्याय, तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है प्रस्तावना में, वो भी कहाँ से लिया गया है, तो वो भी यहीं से, यूएसएसआर से ही, ठीक है। फ्रांस से गण गणतंत्रात्मक जो प्रणाली है वो फ्रांस से ली गई है। प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व वाला जो कॉन्सेप्ट है, आदर्श, वो यहीं से लिया गया है, ठीक, याद रखिएगा। और एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़, प्रोटेम स्पीकर, याद रखिएगा, इसकी इनकी नियुक्ति कौन करता है, तो राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है, प्रेसिडेंट, ठीक, याद रखिएगा। और इनको शपथ कौन दिलाता है, प्रेसिडेंट ही दिलाते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण चीज़ बता रहा हूँ ये, आप कहीं भी आपको शायद कहीं आपने पढ़ा हो, ठीक। तो ये प्रोटेम स्पीकर कहाँ से है, फ्रांस से, याद रखिएगा, ठीक है, जो प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति होती है। बेसिकली काम क्या होता है इनका कि जब तक कि मतलब नए जो लोकसभा अध्यक्ष होते हैं उनकी, उनका जो चयन है वो ना कर लिया जाए, तब तक जो जितने भी चुन के आए रहते हैं सदस्य, सांसद, उनको शपथ दिलाना, ठीक। जर्मनी से क्या लिया गया है, तो याद रखिएगा आपातकाल के समय मूल अधिकारों का स्थगन, ये कहाँ से लिया गया है, जर्मनी से, याद रखिएगा, ठीक है। ये एक फैक्ट लिखा हुआ है कि संविधान सभा को, संविधान सभा ही कांग्रेस थी और कांग्रेस ही भारत, ठीक है। तो ये किसने कहा था, ये ग्रेनविल ऑस्टिन ने कहा था, ये वाक्य पूछा जाता है ये बेसिकली, ठीक। देखिए हिस्ट्री में कुछ कुछ चीज़ें बता दे रहा हूँ, बहुत जल्दी से याद दिला दे रहा हूँ, यहाँ से प्रश्न बनता है। जैन साहित्य में बिंबसार को क्या कहा गया है, तो श्रोणिक कहा गया है, ठीक है, याद रखिएगा। बिंबसार को राजगृह नगर की स्थापना इसी ने करी थी, ठीक। देखिए यहाँ पे जैन तीर्थंकर दिए हुए हैं और उनसे संबंधित जो उनके प्रतीक रहे हैं, प्रतीक चिन्ह, उनसे मैचिंग में बहुत आता है। देखिए सब नहीं याद हो तो दो चार ऊपर के याद रखो और एक दो नीचे के याद रखो, ठीक है, उससे आपका काम हो जाएगा बेसिकली। देखिए जैसे ऋषभनाथ ये पहले थे, ठीक है, पहले जो जैन तीर्थंकर थे यही थे। इनका जन्म अयोध्या में हुआ था, याद रखना, ये आदिनाथ भी कहते हैं। और इनका जो प्रतीक था वो क्या था, वृषभ, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अजितनाथ ये दूसरे थे, ये गज, इनका भी, इनका याद रखिएगा, इनका उल्लेख यजुर्वेद में मिलता है, तो ये भी ध्यान रखना, ठीक है, यजुर्वेद में। संभवनाथ, ये संभवनाथ का अश्व, ये ऊपर के तीन जो है ना, ये सभी अयोध्या में, इनका जन्मस्थली कहाँ है, ये सभी अयोध्या में है, ठीक, याद रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। सुमितनाथ ये पांचवें थे, इनके क्रौच, ठीक है। अभिनंदन नाथ ये कपि, ठीक है। पद्म प्रभु, पद्म प्रभु याद रखना, ये कौशाम्बी में जो कौशाम्बी में प्रभासगिरी है वहाँ पे इनका जन्म हुआ था, ये छठवें थे, इनके बारे में पूछा भी गया है ये प्रश्न, पद्म प्रभु, ठीक है, याद रखना। मल्लीनाथ का याद रखिएगा जो उन्नीसवें थे, ये कलश, इनका याद रखिएगा। कुछ नहीं तो कुछ मतलब सारे ना याद हों, ठीक है, चौबीस तीर्थंकर हैं, सारे का ना याद हो तो कम से कम दो चार ऊपर के और दो तीन नीचे के याद रखिएगा। जैसे अब आप अगर महावीर का याद रखिए सिंह, पार्श्वनाथ का सर्पफण, ठीक है, अरिष्टनेमि का शंख, नेमिनाथ का नीलोत्पल, तो ये अगर नीचे से चार और ऊपर से चार याद रखेंगे, एक आध बीच का याद रखिए, तो सात आठ पाँच छः याद करने में बड़ी बात नहीं है। अगर आप देखे रहेंगे बार बार चीज़ों को रिवाइज़ किए रहेंगे तो आप वहाँ पे ऑप्शन में पहचान लेंगे, ठीक है। तो ये याद रखिए। कुछ और महत्वपूर्ण जो तथ्य बता रहा हूँ उनको लिख लीजिएगा। ये वैसे भी ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा चैनल पे, वहाँ से आप ले सकते हैं। देखिए कृष्ण का, कृष्ण के समकालीन कौन थे, तो ये अरिष्टनेमि, ये याद रखिएगा कौन से, बाईसवें, ठीक है। इनका, इनका उल्लेख ऋग्वेद में भी मिलता है और ऋषभदेव दोनों का, किसका किसका, अरिष्टनेमि और ऋषभदेव का उल्लेख ऋग्वेद में भी मिलता है, ठीक है। यहाँ बताया था ना मैंने, इनका देखिए अजितनाथ का उल्लेख कहाँ मिलता है, यजुर्वेद में, ठीक। तो ये अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग लोगों का उल्लेख है, वो पूछा जाता है प्रश्न में, ठीक है। काशी पार्श्वनाथ इनका मतलब जन्म हुआ था, याद रखिएगा। चलिए ठीक है, देखिए और भी हैं चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें हैं, बता दे रहा हूँ मैं। जैसे यापनीय धर्म, ये श्रीकलश द्वारा बनाया गया था। यापनी ये जैन धर्म से संबंधित है, जैन धर्म से यापनी, ये पूछा गया है ये प्रश्न, इसीलिए मैं इस चीज़ को बता रहा हूँ आपको। और भी चीज़ें हैं, शॉर्ट नोट्स में बना रखी हैं चीज़ें, वो चीज़ आप देख लीजिए, एक बार देख लेंगे तो याद रहेगा। जैसे देखिए महावीर के स्वामी के मृत्यु के बाद सुधर्मन जो है वो जैन धर्म का प्रथम वो बना था, क्या, अध्यक्ष, ठीक है। चंदेल शासक धंग के समय खजुराहो में जैन मंदिरों का निर्माण हुआ, तो याद रखिएगा खजुराहो के जो मंदिर बने हैं वो किसके हैं, चंदेल शासक धंग के, ठीक है। बुद्ध को वेणुवन विहार बिंबिसार ने बनवाया था, ये वेणुवन विहार, ठीक है, याद रख, याद रखिएगा आप लोग। कुटाग्रशाला विहार ये किसने बनवाया था, आप कमेंट करके बताइएगा मुझे, इन्हीं के लिए बनवाया गया था ये, ठीक है, तो याद रखिएगा, ये बताइए कमेंट करके आप, ठीक है। कुटाग्रशाला विहार। बुद्ध के सबसे अधिक शिष्य कहाँ थे, तो कोसल राज्य में। बेसिकली बुद्ध ने कोसल में ही सर्वाधिक जो है उपदेश दिए हैं, ठीक, तो ये भी याद रखिएगा। अच्छा बताइएगा कमेंट करके कि बुद्ध ने अपनी जो अंतिम वर्षा ऋतु है वो किस, कहाँ पर गुजारी थी वो अंतिम वर्षा ऋतु, ठीक है। बौद्ध धर्म से संबंधित ये देखिए संगीतियाँ हुई हैं, बहुत प्रश्न पूछता है इससे भी। तो देखिए जैसे इसमें याद रखिएगा प्रथम बौद्ध संगीत वो राजगृह में हुई थी, महाकश्यप अध्यक्ष थे और अजातशत्रु के समय पर हुई थी ये। दूसरी वैशाली में हुई थी, सबुकामी अध्यक्ष थे और कालाशोक शासक का नाम याद रखिएगा। तीसरी पाटलिपुत्र में हुई थी और आपका ये मोगलीपुत्तिस थे और अशोक के समय, तीसरी याद रखिएगा। और चौथी कनिष्क के समय पर हुई थी कुंडलवन में, कश्मीर में, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा ये चीज़। बौद्ध धर्म में ही जैसे देखिए दो संप्रदाय हुए, एक महायान हो गया, हीनयान हो गया, दो हो गए। तो महायान क्या है, वो मूर्ति पूजन, ये, ये थे मूर्ति पूजक थे, ठीक है, उत्कृष्ट मार्ग मानते थे इसको। हीनयान जो मूर्ति पूजक नहीं थे, ये निम्न मार्ग माना जाता है, ठीक है, मानते थे। उसमें भी देखिए, उसमें भी देखिए जैसे हीनयान में वैभाषिक और सौतांत्रिक, ये पूछा भी गया है शायद कि वैभाषिक और सौतांत्रिक किससे संबंधित है, तो याद रखिएगा बौद्ध धर्म के हीनयान संप्रदाय से, ठीक है। इसमें अलग-अलग ये रहे हैं, अलग-अलग लोग संबंधित रहे हैं। जैसे अब इसमें भी महायान में जैसे माध्यमिकवाद या शून्यवाद या विज्ञानवाद कह सकते हो आप इसको, तो ये माध्यमिकवाद या शून्यवाद तो नागार्जुन ने दिया था, ठीक है। विज्ञानवाद आपका मैत्रेयनाथ ने दिया था, ठीक। ये नागार्जुन को भारत का आइंस्टीन कहा जाता था, ये आयरनी ऑफ इंडिया है, ठीक है। ये सब जो आप कह सकते हैं कि यूरोपियन जो लेखक रहे हैं, बताइए आइंस्टीन और नागार्जुन में कितना डिफरेंस है, लेकिन उनको उनकी उपाधि दी गई। चलिए ठीक है, जो भी है पढ़ाया जा रहा है तो।
ठीक है, विशुद्ध मग याद रखिएगा, ये किससे? हीनयान से संबंधित थे। ये विशुद्ध मग, ये बुद्ध घोष, सॉरी बुद्ध घोष ने विशुद्ध मग लिखा था। इसे बौद्ध धर्म का विश्वकोश कहा जाता है। किसको? विशुद्ध मग को, ठीक है, याद रखिएगा। ठीक, ये पूछा गया है। महायान का ग्रंथ सामान्यतः संस्कृत भाषा में है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। देखिए बोधिसत्व के बारे में प्रश्न पूछा है, यूपीएससी ने भी पूछा है और अदर स्टेट में भी पीएससी में पूछा गया है। जैसे अवलोकितेश्वर जो है ये, ये जो है प्रथम बोधिसत्व थे, हाथ में कमल लिए हैं, इन्हें पद्मपाणि भी कहा जाता है। मंजुश्री एक हाथ में खड्ग, दूसरे में किताब, वज्रपाणि ये हाथ में वज्र लिए हुए हैं। मैत्रेय बेसिकली ये कलशधारी हैं और ये भावी बोधिसत्व यानी कि आने वाले बोधिसत्व मैत्रेय कहते हैं। लाइट ऑफ एशिया याद रखिएगा, एडविन अर्नाल्ड की है ये, ठीक। ये बुद्ध ने अपना पहला जो उपदेश दिया था वो प्राकृतिक भाषा में दिया था। तो ये कुछ महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण facts मैंने इसमें बता दिए हैं रिवीजन के लिए। एक से दो बार देख लीजिएगा आप इसको, बहुत बड़ा वीडियो नहीं है, 1.5 की स्पीड से देखिएगा, आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। मैंने बताया कि अगर आप इस पर रिस्पॉन्स अच्छा देंगे तो मैं विजयनगर साम्राज्य पे एक बहुत ही मतलब 15 से 20 मिनट का एक वीडियो लेकर आऊँगा और बहुत सारे facts मैं उसमें मतलब पूरा कवर कर दूंगा ये, ठीक है। स्थापना से लेकर के और अंतिम जहाँ तक उनका पड़ाव रहा, अरवीडु वंश के अंतिम शासक तक मैं पूरा आपको याद दिला दूंगा, उसको मतलब रिवीजन करवा दूंगा, ठीक है। तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चलिए, जय हिंद।